नफे गाईज सीविस तो आज हम लोग फ्लुड सिस्टम और उसके ऑपड़ेट कितनी डिवाइस के बारे में बात करेंगे रिक इस तन के हैं सबसे पहले हैं हमारा है इक डिवाइस है जिसके नदर हम हैवी वेट्स को लिफ्ट करने के लिए यूज करते हैं बस एपलाइंग स्मॉलर प्रेस यह इसके नदर हमारा पास्कल स्लो का में प्रिंसिपल वर्क होता है जो बताता है कि यह प्रेसर इंटेंसिटी इस्टाटिक फ्लूइट के अंदर हर जगे सेम होती है ना ऐसा कुछ हमारा कंश्ट्रक्शन है जिसके नदर हमारा यहां पर हमें वेट्ट करना है और यह मलब हमारा से एक सिलिंडर टाइप है यह लाट्ट सिलिंडर है यह रैम बो से कितना वेट होगा उसके कैल्कुलेशन आता है ने लिकन तो सबसे इसके कंश्ट्रक्शन के बारे में बात कर लेते हैं इसके अंदर दो सिलिंडर होता है एक स्मॉल सिलिंडर और एक लाट सिलिंडर जो लाट सिलिंडर होता है उसके अंदर एक रैम होता है उसका एरिया क का आपले करता है जिसका छ Otherwise हो में होता है और इन दोनेंगे हमारा फ्लूइड होता है वर्किंग फूइड ऑ इसके बारे में कुछ बेसिक चुछ था अब इसका वर्किंग क्या ओताह। पर जब भी हम एक स्मॉल प्रेसर लगाएंगे फोर्स लगाएंगे प्लंजर पर यानि स्मॉल शीलंडर के अंदर पर तो यह डाउनवड डारेक्शन में मूव होगा लेकिन यह है अपफ़र डारेक्शन में मूव होगा क्योंकि पासकल लोग की मतदद से है ओके अभी यह जिसके से क्या होगा कि जो हमारा वेड मूव कर रहा है वह अपवर डारेक्शन में मूव होगा इसके कहीं जगे अप्लिकेशन है मतलब डिफरेंट डिफरेंट अप्लिकेशन से जहां पर हम इसे यूज कर सकते हैं अप्लिकेशन करता है कि किस से काम करता है में अगर हमें डबलू की वैली फानट करनी है कितना एफ है हमाएं मालूंग है कि प्लंजर की और रेम की एरिया हमारे कॉंस्टेंट रहेगा फोर्स हमें मालूंग है तो उससे पीज इकल टू एफ अपॉन ए और पास्कोल लोग की मतल से एफ बाइ स्मॉल ए इस इकल टू कि डबलू बाइ कैपिटल ए हमारा एक्वल ही रहेगा यानि जितना हम प्रेसर इंटनसीटी है दोना पाजू सेम रहेगी तो यहां पर हम डबलू को एड़फ इक्वेशन बनाएंगे तो हमें कुछ डबलू का इक्वेशन मिल यह कैपल की ऑप मिल एंटनसी जाओ जबलू को झाहे चर्वेशन संग्टंस से नहाधे दो गल् 1.